जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जिस भर्ती का इंतजार लाखों बच्चों को काफ़ी बेसब्री के साथ था, फाइनली उस पर एक बहुत बड़ा अपडेट सामने निकल करके आ रहा है। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं भारतीय डाक विभाग में ये जो ग्रुप सी की वैकेंसी आने वाली थी, जिसमें कि अलग अलग पोस्ट जैसे कि एमटीएस, मेल गार्ड और पोस्टमैन के पोस्ट पर यह वैकेंसी आने वाली थी दोस्तों, उसके अपडेट के बारे में। देखिए, बच्चे एक साल डेढ़ साल से इस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं कि कब ये वैकेंसी आएगी, कब मैं इसका ऑनलाइन आवेदन कर पाऊंगा। तो दोस्तों, इस पर एक बहुत बड़ा अपडेट सामने निकल करके आ रहा है। वीडियो को ना आप लोग बिल्कुल अंत तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस पोस्ट पे कितनी वैकेंसी आने वाली है, कब इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और कब से इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। तो दोस्तों आइए बिना लेट के हुए वीडियो को स्टार्ट कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं भारतीय डाक विभाग में जो ग्रुप सी की वैकेंसी आने वाली है, एमटीएस, मेल गार्ड और पोस्टमैन के पोस्ट पे। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूं कि शुरुआत में सुनने में क्या आ रहा था पहले कि अंठानवे हजार पोस्ट पे ये वैकेंसी आएगी। तो दोस्तों, इसका नया नियम ये कहता है कि अंठानवे हजार पोस्ट पर यह वैकेंसी नहीं आएगी। ये जो नया अपडेट आया है उसमें यह बताया जा रहा है कि साठ हजार पोस्ट पर यह वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा, जिसमें कि पोस्ट वाइज वैकेंसी डिटेल की अगर हम लोग बात करेंगे तो एमटीएस के पोस्ट पे दस हजार तीन सौ उनहत्तर पोस्ट पर यह वैकेंसी सामने निकल करके आएगी। पोस्टमैन की बात करेंगे तो तीस हजार दो सौ उनतीस पोस्ट और मेल गार्ड की बात करेंगे तो बीस हजार चार सौ तिरपन पोस्ट पर यह नई वैकेंसी सामने देखने को आपका मिलेगा, ठीक है ना। क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो इसमें दसवीं और बारहवीं जो पास है वे कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन इसमें भी कंडीशन है। वो क्या कंडीशन है वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा कि अगर आप पोस्टमैन या फिर मेल गार्ड के लिए अप्लाई करते हैं ना, और आप अगर फ्रेशर कैंडिडेट हो तो आपको ट्वेल्थ पास आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तब आप अप्लाई कर पाओगे। और अगर आप दसवीं पास हो तो साथ में आप डिपार्टमेंट यानी कि gds के डिपार्टमेंट में कार्यरत होंगे ना, तभी जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक ना। वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। अब मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि कौन कौन से पोस्ट पे क्या रिक्वायरमेंट होना चाहिए दोस्तों। तो देखिए, पोस्टमैन और मेल गार्ड के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो इसमें एज क्राइटेरिया की अगर हम लोग बात करेंगे तो 18 साल से लेकर के 27 साल तक के जो कैंडिडेट हैं वो फॉर्म को यहाँ पे फिल कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर रिलैक्सेशन की बात करेंगे तो यहाँ पे ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उनको तीन साल और एससी एसटी के कैंडिडेट को पाँच साल का छूट मिलेगा। तो कहने का मतलब है ओबीसी के कैंडिडेट जो है वे तीस साल तक फॉर्म को फिल कर सकते हैं और एससी एसटी के कैंडिडेट बत्तीस साल तक फॉर्म को यहाँ पे फिल कर पाएंगे। यहाँ पे अट्ठारह साल से लेकर के चालीस साल वाला क्राइटेरिया नहीं है, ठीक है ना। और सबसे बड़ी बात जानते क्या है, काफ़ी लोग कहेंगे कि सर इस भर्ती में इतना लेट क्यों हो रहा है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं। देखिए, अभी वर्तमान समय में भारतीय डाक विभाग में दो वैकेंसी चल रही है दोस्तों, ठीक है ना। आप सभी लोग को भी मालूम है कौन कौन सी दो वैकेंसी है। एक वैकेंसी है जो कि शेड्यूल सेकंड, जी हाँ दोस्तों, शेड्यूल सेकंड के अंतर्गत वैकेंसी चल रही है, जिसमें कि तीस हज़ार इकतालीस पोस्ट पे वैकेंसी आई हुई है। इसका फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी हुआ है, ठीक है। उसके बाद सेकंड जो वैकेंसी चल रही है वो स्पेशल ड्राइव, जी हाँ दोस्तों, जिसमें कि बारह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस सीटों पे ये वैकेंसी आई हुई है, इस पर ये भर्ती चल रही है। इस वजह से क्योंकि डाक विभाग में ऑलरेडी से दो वैकेंसी जो है इस वक्त चल रही है दोस्तों, और इसी यही वजह है कि इस वक्त ये वैकेंसी नहीं निकाली जा रही है, ठीक है ना। लेकिन इसका नोटिफिकेशन ना आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। सबसे पहले क्या क्राइटेरिया है ये समझ लीजिए। क्वालिफिकेशन की अगर हम लोग बात करेंगे तो अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हो, अगर आपने gds में, आप gds में कार्यरत नहीं हो तो आप ट्वेल्थ पास हैं तभी आप पोस्टमैन और मेल गार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप gds में कार्यरत हैं दोस्तों, gds में काम कर चुके हैं पहले से, तो आप, अगर आप हाई स्कूल पास है तो भी आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो। और दोस्तों रिक्वायरमेंट की अगर बात करेंगे आगे तो कंप्यूटर का नॉलेज आपके पास होना चाहिए, साथ में कंप्यूटर का डिप्लोमा सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, वो भी मिनिमम साठ डेज़ का, यानी कि साठ डेज़ के ऊपर का होना चाहिए, लेकिन उससे नीचे का नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। क्योंकि अभी देखिए क्या हो रहा है कि जो स्पेशल सॉरी शेड्यूल सेकेंड के अंतर्गत वैकेंसी आई है तीस हज़ार इकतालीस पोस्ट पे, इसमें क्या हो रहा है दोस्तों कि जो बीपीएम के पोस्ट पर सिलेक्टेड हो रहे हैं ना बच्चे, उससे जो है कंप्यूटर का सर्टिफिकेट भी मांगा जा रहा है। हालांकि ये चीज़ भारतीय डाक विभाग के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में नहीं बताया गया था, तो यहाँ पे भारतीय डाक विभाग की सरासर गलती सामने निकल करके आती है। लेकिन आप लोगों को चूंकि अभी समय है दोस्तों आपके पास डेढ़ से दो महीने का, इस वजह से आपको अभी क्या करना है कि आपको कंप्यूटर का सर्टिफिकेट जो है वो बनवा लेना है, ठीक है ना। कंप्यूटर का कोर्स कर लेंगे तो उस कंप्यूटर का सर्टिफिकेट आपके पास मिल जाएगा। उसके अलावा टेंथ पास कैंडिडेट, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है कि अगर gds के कैंडिडेट हैं तो हाई स्कूल पास होना चाहिए, और अगर फ्रेशर कैंडिडेट है ट्वेल्थ पास है तब अप्लाई कर सकते हैं। साथ में लोकल लैंग्वेज की जानकारी होनी चाहिए दोस्तों, यानी कि आप जिस भी एरिया से फॉर्म को फिल कर रहे हो, जैसे कि अगर आप गुजरात से अप्लाई करते हो तो गुजराती आनी चाहिए, ठीक है ना। उसके अलावा अगर आप महाराष्ट्र से अप्लाई कर रहे हो तो मराठी आना चाहिए, बिहार से अप्लाई कर रहे हो तो भोजपुरी आना चाहिए, बंगाल से अप्लाई कर रहे हो तो बंगाली आनी चाहिए। तो ये लोकल लैंग्वेज की जानकारी आपको रहना चाहिए, तब जाकर के आप अप्लाई कीजिएगा, नहीं तो बाद में क्या है, चयन प्रक्रिया जब होगा, सिलेक्शन प्रोसेस, उसमें आपको प्रॉब्लम आ सकती है दोस्तों। अभी सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए टू व्हीलर का या फिर एलएमवी यानी कि लाइट मोटर व्हीकल का। कहने का मतलब यह है कि अब देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होंगे ना जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं होगा। तो दोस्तों अभी आपके पास दो महीने का समय है, क्योंकि इसका नोटिफिकेशन जो जारी किया जाएगा ना वो नवंबर के लास्ट में, जी हाँ दोस्तों मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, नवंबर के लास्ट में दोस्तों इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और दिसंबर से इसका जो है ऑनलाइन आवेदन आप स्टार्ट कर पाएंगे, क्योंकि 31 दिसंबर 2023 तक ये जो शेड्यूल सेकंड है ना, इसकी वैकेंसी का सिलेक्शन प्रोसेस का लास्ट डेट है, तब तक इसका मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। और चूंकि 2023 में सॉरी 2024 में लोकसभा चुनाव है दोस्तों, इस वजह से भी ये वैकेंसी आपको इसी साल देखने को मिलेगी 110%। तो आपको क्या करना है कि अभी अगर आपके डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं है तो डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट कर लीजिए, कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है तो कंप्यूटर सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। उसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है दोस्तों टू व्हीलर का, तो ड्राइविंग लाइसेंस बनवा लीजिए। अभी आपके पास समय है, बाद में आपको समय नहीं मिलेगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं सैलरी की। तो दोस्तों इसमें जो सैलरी आपको दिया जाता है वो लेवल थ्री की सैलरी दी जाती है। इसमें ये नहीं कि A B P M B P M की तरह आपको बारह चौदह हज़ार रुपये दिया जाएगा, जी नहीं दोस्तों, इसमें आपका एग्जाम होगा, इसमें सीधी भर्ती नहीं होगा। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। अभी सिलेबस के अंतर्गत क्या क्या रहेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। तो मेरिट बेस्ड सिलेक्शन बिल्कुल नहीं होगा दोस्तों, इसमें आपको एग्जाम लिया जाएगा आपसे, ये चीज़ आप लोग बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। तो सैलरी इसमें आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर के उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक सैलरी आपको दिया जाएगा। वहीं पे अगर हम एमटीएस की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे एज क्राइटेरिया थोड़ा सा कम रखा गया है, मिनिमम मिनिमम अट्ठारह साल और मैक्सिमम एज की बात करेंगे तो पच्चीस साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ये जनरल कैंडिडेट का मैंने बताया है। वहीं पर अगर ओबीसी कैंडिडेट की बात करेंगे तो तीन साल का छूट दिया जाएगा और एस सी एस टी के कैंडिडेट को पाँच साल का छूट मिलेगा, यानी कि वे तीस साल तक फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और अगर आप एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें क्वालिफिकेशन के तौर पे केवल टेंथ पास मांगा जा रहा है। अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट भी हो और अगर आप टेंथ पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि चयन प्रक्रिया का दोस्तों। तो सबसे पहले यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ रिटन एग्जाम होगा। उसके बाद उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा दोस्तों। ट्रेड टेस्ट में, और जिसे ट्रेड टेस्ट में होता क्या है बेसिकली कि आपका जो है लोकल लैंग्वेज से जो है आपका जो भी लोकल लैंग्वेज है ना उससे क्वेश्चन जो है आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। उसके अलावा आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल होगा। उसके बाद जाकर के आपकी जो है फाइनल ज्वाइनिंग होगी। तो कहने का मतलब है मेरिट बेस्ड सिलेक्शन नहीं है, आपका यहाँ पे रिटन एग्जाम होगा। और अगर हम सिलेबस की बात करेंगे ना तो दोस्तों देखिए यहाँ पर मैं लिख देना चाहता हूँ, यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा। सिलेबस में आपसे रीजनिंग से सवाल पूछे जाएंगे। जनरली आप जो तैयारी करते हो एसएससी के लिए, पुलिस के लिए, डिफेंस के लिए या फिर रेलवे के लिए, तो सेम वही सिलेबस रहने वाला है दोस्तों। रीजनिंग से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसके अलावा मैथ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, मैथ के अलावा जीके, जीएस और करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों। उसके अलावा एक और सब्जेक्ट है जिसे हम लोग कहते हैं पोस्टल नॉलेज। जी हाँ दोस्तों, पोस्टल नॉलेज, से भी आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो कुल मिला के ये पाँच छः सब्जेक्ट से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो अभी से आप लोग तैयारी करते रहिएगा। अब सबसे बड़ी बात ये आती है कि सर ये बता दीजिए, काफ़ी सारे बच्चे ये भी कह रहे थे कि सर ये बता दीजिए कि भर्ती में आखिर इतना डिले क्यों हो रहा है। तो दोस्तों मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया है, क्योंकि भारतीय डाक विभाग में इस वक्त दो वैकेंसी चल रही है, शेड्यूल सेकेंड और स्पेशल ड्राइव के अंतर्गत, और जब तक ये वैकेंसी का प्रोसेस खत्म नहीं हो जाता है तब तक ये मेल गार्ड और पोस्टमैन और एमटीएस के पोस्ट पर ये वैकेंसी आपको नहीं देखने को मिलेगा। कहने का मतलब इसका सिलेक्शन प्रोसेस जब खत्म हो जाएगा ना, तभी आपको भारतीय डाक विभाग में ये ग्रुप सी की वैकेंसी देखने को मिलेगा, जिसमें कि नंबर ऑफ सीट की बात करेंगे तो साठ हजार से ज़्यादा पोस्ट पर ये वैकेंसी आने वाली है। अगला सवाल ये है कि सर ये बताइए कि इसमें एग्जाम होगा कि मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होगा। तो मैंने आपको बता दिया है कि इसमें आपका मेरिट बेस्ड सिलेक्शन नहीं होगा, रिटन एग्जाम होगा। और सिलेबस भी मैंने आपको बता दिया है, reasoning, math, GK, GS, current affairs और पोस्टल नॉलेज से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब सबसे बड़ी बात यह आती है कि सर ये बताइए कि नोटिफिकेशन इसका कब जारी किया जाएगा। तो मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इसका नोटिफिकेशन नवंबर के अंत में, जी हाँ दोस्तों, नवंबर के अंत में आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा और दिसंबर माह से आप इसका ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। भारतीय डाक विभाग में ग्रुप सी को लेकर के एक बहुत बड़ा अपडेट आ रहा था, तो मुझे लगा कि एक वीडियो बना करके आपको सूचित किया जाए। दोस्तों अगर चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो ना, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, वहां से जाकर के आप लोग ज्वाइन हो सकते हो। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।